अब थिरी शेडर्स फॉर माइनक्राफ पॉक्ट एडिशन जो कि आपकी गेम को बिल्कुली चेंज कर देंगे मलब जो आपकी ग्राफिक्स है वो काफी जादा इंप्रो हो जाएंगे तो चलो बिना किसी देरी के मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ और यह देखो गेम की जो क्लाउट से यह भी कितने रियलिस्टिक लग रहे हैं एक बर वाटर पे नजर मार लेते हैं वाटर तो इतना चेंज नहीं है बट इसका जो कलर है वो थोड़ा बहुत डिफरेंट हो चुका है और वाटर के अंदर थोड़ा बहुत है ना ब्राइट ह झाल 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 कोई शेडर का नाम है सेल्मोन शेडर और इसमें जादा कुस तो चेंज नहीं होता है मलब हाँ थोड़े बहुत कलर में इसमेहना डिफरेंट है यह जादा हाई है और ना यह जादा लो है बलकि तोड़ा है ना मीडिया में और यह लोइन डिवाइस के लिए बिल्कुल पर कुछ लैग ने होता और हाई एंड डिवाइस तो इसको मक्षन की तरह यूज कर सकते हैं विल तो यह हमारा थर्ड नमर का शेडर जिसका नाम है एच वाई आरड़ी और भाई इसको लगाने के बाद जो आपका गेम हो काफी जादा चेंज हो जाने वाला है मलब जो आपके हैं कि देक। इसका जो कर रिखेक्ट वह यह कितना रियालिस्टिक हो रहा है मलब दीखोने की कितना रियलिस्टिक है और एंज दूसरी बायो मैं से स्टार्ट हो रही है इसका भी जो कलर है वो भी थोड़ा हाई है और इसका नाइट व्यू तो काफी ज़्यादा ओसम है विल आज के लिए इतना ही मिलते कोई न्यू वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई